Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास दो YouTube channel हैं जिसमें से आपका जो एक चैनल है वो ग्रो हो चुका है, बड़ा चैनल है, और जो दूसरा चैनल है वो छोटा है, वो अभी तक ग्रो नहीं हुआ है और आप चाहते हैं कि आप उसे बड़े चैनल में ऐड करके ग्रो करें, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने एक चैनल में अपने दूसरे चैनल को ऐड कर सकते हैं और उससे आपको व्यूज़ बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, या फिर कैसे आप अपने बड़े चैनल में अपने छोटे चैनल को ऐड कर सकते हैं और साथ साथ में आप अपने छोटे चैनल की जो वीडियोज़ हैं उनको भी वहाँ पे कैसे ऐड कर पाएंगे। ये सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन किया हुआ है। अगर आप मोबाइल फोन से करना है तो आपको सेम स्टेप्स को फॉलो करना है जो मैं आपको इसमें सिखाऊंगा, ठीक है। इसकी स्क्रीन बड़ी है इसलिए इस पे आपको अच्छे से समझ में आएगा, इसलिए मैं आपको इसमें समझा रहा हूँ। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे सबसे पहले www.youtube.com ये टाइप करना है और आपको अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने अपने चैनल के अंदर लॉगिन किया हुआ है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में अपनी प्रोफाइल का जो आइकन दिखाई देगा, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको your channel के ऊपर आ जाना है। तो your channel पे आप जैसे ही आएंगे, यहाँ पे आपको कस्टमाइज चैनल का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आपको सिंपल इस कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना है और ये इस तरीके से आपका YouTube studio का डैशबोर्ड आ जाएगा और यहाँ पे चैनल कस्टमाइजेशन का ये ऑप्शन खुल जाएंगे, लेआउट, ब्रांडिंग, बेसिक इन्फो, ये सारा ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको अपने किसी दूसरे चैनल को इसमें ऐड करना है तो आपको मैं आपको एक डमी चैनल ऐड करके दिखा रहा हूं अपना, ठीक है। जैसे मेरा ये चैनल है, मैंने खोला हुआ है, ठीक है, परफेक्ट अमेज़न विकास वाला। इसको मैं आपको इसमें ऐड करके दिखाऊंगा कि कैसे ऐड करना है आपको। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको एक सेक्शन दिखाई देगा, फीचर्ड सेक्शंस, ठीक है। इसके अंदर आपको यहाँ पे ये ऐड सेक्शन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको सिंपल ऐड सेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इसे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फीचर्ड चैनल्स। तो यहाँ पे आपको जिस चैनल को आप ऐड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ से ऐड करना है। तो आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से सबसे पहले आपसे पूछेगा कि आप टाइटल क्या रखना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई सेकंड चैनल, ठीक है, ये टाइटल आपने रख दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको बोलेगा एनी चैनल ऑन यूट्यूब। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, अपने चैनल का नाम सर्च करेंगे जिसको आप ऐड करना चाहते हैं। तो मैं इसका नाम सर्च कर लेता हूं।
ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं ऊपर ही सर्च में आ रहा है। तो यहाँ पे इसको मैं सिलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे डन पे क्लिक कर दूंगा। तो आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं ये फीचर्ड चैनल्स, यहाँ पे सेकंड चैनल यहाँ पे ऐड हो गया है। अब हमें इसको ऊपर लेके आना है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा है। यहाँ पे आपको ये जो दो लाइंस दिखाई दे रही हैं इसे आपको पकड़ के रखना है और ऊपर लेके जाना है जहाँ पे आप लेके जाना चाहते हैं इसे। ठीक है, मैं इसे सबसे ऊपर कर देता हूँ। ये पकड़ के इसे यहाँ पे ले आए। ठीक है, ये यहाँ पे दिखाई देगा सबसे ऊपर। अब और ऊपर कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आ गया ये इस तरीके से, और यहाँ पे इसे हम पब्लिश कर देंगे। ठीक है, अब ये चैनल पे कैसे दिखाई देगा, व्यू चैनल पे क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरे चैनल पे जब भी कोई विजिट करेगा तो उसे मेरा ये my second channel के नाम से ये दूसरा चैनल यहाँ पे दिखाई देगा, तो वो चाहे तो इसे यहाँ से सब्सक्राइब भी कर सकता है। ठीक है, अब ये तो आपका चैनल तो ऐड हो गया। अब आपके माइंड में एक चीज आ रही होगी कि मैं अपनी वीडियोस को कैसे इसमें ऐड करूंगा, तो उसके लिए भी आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल इस पे दोबारा कस्टमाइज चैनल पे जाना है और दोबारा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। और इससे पहले आपको क्या करना होगा, जो आपका दूसरा चैनल है उसमें आपको प्लेलिस्ट बनानी होगी। यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे, मैंने इसमें एक प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आपको भी पहले प्लेलिस्ट बना लेनी होगी, उसके बाद ही आप उस प्लेलिस्ट को वहां पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इसका लिंक कैसे कॉपी करना है, या तो आप राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी लिंक एड्रेस कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से कॉपी लिंक एड्रेस कर लिया मैंने। उसके बाद वापस कस्टमाइजेशन वाले पे आया और यहाँ पे फिर से आपको ऐड सेक्शन में ही जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे सिंगल प्लेलिस्ट का ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके चैनल की प्लेलिस्ट आ जाती है और यहाँ पे एनी प्लेलिस्ट ऑन YouTube, हमें इस पे क्लिक करना है और जो लिंक हमने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है, तो ये ऑटोमेटिक सर्च कर देता है। तो हमें इसे सिलेक्ट कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने जैसे ही सिलेक्ट किया ये नीचे सिंगल प्लेलिस्ट ये आ गई है। अब इसको हम ड्रैग करके ऊपर ले आएंगे जहाँ पे हम लगाना चाहते हैं, हम उस चैनल के नीचे ही लगाना चाहते हैं इसको, तो यहाँ पे हम ले आएंगे। ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पे फिर हम पब्लिश कर देंगे। उसके बाद फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ ये व्यू चैनल करके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे, अब यहाँ पे कोई भी आपके चैनल पे आएगा बड़े चैनल पे, तो वो यहाँ से तो आपका चैनल दिखाई देगा, ये सब्सक्राइब कर सकता है और यहाँ से उस चैनल की वीडियोस आ गई। ठीक है, तो इन वीडियोस को वो देखेगा, उसे कंटेंट अच्छा लगेगा तो आपके इस चैनल को भी सब्सक्राइब करेगा। इससे आपके व्यूज भी बढ़ने में आपको काफी हेल्प मिलेगी, क्योंकि जब वो इन वीडियोस को देखेगा तो ऑटोमेटिक इसके व्यूज बढ़ेंगे।
तो इस तरीके से आप अपने चैनल में एक चैनल में दूसरे चैनल को ऐड कर सकते हैं या फिर अपने किसी बड़े चैनल में अपने किसी छोटे या नए चैनल को ऐड कर सकते हैं और उसकी वीडियोस को ऐड कर सकते हैं और व्यूज को बढ़ा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि कैसे आप अपने बड़े चैनल पे अपने छोटे चैनल को ऐड कर सकते हैं और यहाँ तक कि आप उसकी वीडियोस को भी अपने बड़े चैनल में ऐड कर सकते हैं और उससे आप व्यूज़ पा सकते हैं, क्योंकि जो भी आपके बड़े चैनल पे आएगा वहाँ पे आपको छोटा चैनल दिखाई देगा, तो वो उसके छोटे चैनल पे जाके भी विजिट कर सकता है, उसको सब्सक्राइब कर सकता है। सारा मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.